नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन और मटर की बहुत ही टेस्टी रेसिपी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और ये बनाने में बहुत ही आसान है। यहाँ मैंने लिए चार से पाँच हरी मिर्ची, ये कम तीखी है इसलिए मैंने ज़्यादा ली है। पाँच से छः लेंगे लहसुन की कलियाँ, एक टुकड़ा लेंगे अदरक का। इन सबको बारीक पीस करके हमें पेस्ट बनाना है। मैंने यहाँ लिया है एक कटोरी बेसन, तो इसमें हम डालेंगे हरी मिर्ची, लहसुन और अदरक का पेस्ट जिसे हमने पीस लिया है। एक चम्मच डालेंगे साबुत धनिया जिसे मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल करके इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इस पेस्ट को हमें पकौड़ी के पेस्ट से थोड़ा सा गाढ़ा बनाना है और इसे हमें अच्छे से फेंटना है। तो मैंने यहाँ इसे तैयार कर लिया है, इसे हम साइड रख देंगे। तेल को मैंने यहाँ अच्छे से गरम कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा को चटकने के बाद हम यहाँ डालेंगे एक प्याज जिसे मैंने बारीक काट लिया है। तो प्याज को हमें यहाँ सुनहरा भूनना है। तो देखिए प्याज को मैंने यहाँ सुनहरा पका लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी मटर और इन्हें भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। उसके बाद हम इन्हें एक मिनट ढक कर के यहाँ पकाएंगे। तो मैंने इन्हें लगभग एक से डेढ़ मिनट यहाँ पका करके ले लिया है। मटर भी हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब मैं यहाँ डाल रही हूँ दो टमाटर जिन्हें मैंने बारीक काट लिया है और इन्हें हम अच्छे से मटर के साथ मिक्स कर देंगे और इन्हें भी हम एक मिनट यहाँ पका लेते हैं। तो मैंने यहाँ टमाटर को भी एक मिनट पका लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और इन्हें हमें चलाते हुए दो से तीन मिनट यहाँ पकाना है। तो हम टमाटर, मटर और प्याज को इस तरह से चम्मच से अच्छे से मैश कर लेंगे, जिससे ये अच्छे से मैश हो जाए और जो हमारी ग्रेवी है वो बहुत ही अच्छी बनेगी। तो मैंने यहाँ मसालों को तीन मिनट के लगभग पका लिया है। मसाले पक चुके हैं। तो अब हम यहाँ डालेंगे दो गिलास पानी। तो पानी हम थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे क्योंकि हम यहाँ besan ki sabji बनाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हम ढक कर के एक उबाल आने तक यहाँ पका लेते हैं। तो देखिए हमारी ग्रेवी में उबाल आ चुका है। अब हम बेसन को लेंगे और एक बार इसे इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
उसके बाद हम इस तरह से हाथों से छोटी छोटी मंगोड़ियाँ बना करके इसमें डालेंगे। जहाँ जहाँ ये बुलबुले उठ रहे हैं वहाँ वहाँ आप इस तरह से फटाफट से छोटी छोटी मंगोड़ी बना करके डालें और इस तरह से हम सभी बेसन की यहाँ मंगोड़ी बना लेंगे। तो मैंने यहाँ सभी बेसन से मंगोड़ी को बना लिया है और इसे अब हम दो मिनट के लिए ढक कर के पकाएँगे। तो मैंने इसे दो मिनट यहाँ पका लिया है। तो ये देखिए जो बेसन की मंगोड़ी है वो ऊपर तैर के आ गई है। अब हम इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और इसे दो से तीन मिनट हम दोबारा से ढक कर के पकाएँगे। तो मैंने लगभग इन्हें तीन मिनट पका कर के ले लिया है। गैस को बंद कर देंगे और सब्ज़ी देखिए हमारी यहाँ बन कर के तैयार है। सब्ज़ी हमारी बहुत ही लाजवाब बनी है। तो दोस्तों इसे अब हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो इसे आप रोटी, पराठा और चावल के साथ खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाने में भी ये बहुत ही आसान है। तो दोस्तों आपको ये मेरी छोटी सी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।